Hello everyone, welcome back. 9thclass की सीरीज़ में जो चैप्टर था द Sound Of Music, उसका फर्स्ट पार्ट हम कर चुके हैं। आज हम उसका सेकंड पार्ट करेंगे और उस पार्ट का नाम है द शहनाई ऑफ बिस्मिल्लाह खां। ये, अ, एक शहनाई के बारे में थोड़ी सी इस पार्ट में हिस्ट्री है और उसके बाद इसमें बिस्मिल्लाह खां और उनके, अ, अचीवमेंट्स के बारे में बताया गया है। तो स्टार्ट करते हैं। इसमें लिखा है कि जो एम्परर औरंगजेब थे उन्होंने एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट था पुंगी, उसको प्ले करना बैन कर दिया था अपने रॉयल रेजिडेंस में, क्योंकि इसमें से एक अनप्लीजेंट साउंड निकल कर आती थी, एक अनोइंग सी वॉइस निकल कर आती थी। और धीरे धीरे जो पुंगी थी वो नॉइस मेकर्स की कैटेगरी में आ गई कि ये बहुत ही मतलब बेकार सी साउंड प्रोड्यूस करती है, तो इसको बैन कर दिया गया। और एक जो बार्बर थे वो जो शाही दरबार था उसके प्रोफेशनल जो म्यूजिशियन थे उनकी फैमिली से बिलोंग करते थे, तो उन्होंने सोचा कि मैं इसको इंप्रूव करूँगा, इसकी क्वालिटी को पुंगी की। तो उन्होंने एक पाइप लिया वो और उसमें सेवन होल्स किए और ट्राई किया, एक्सपेरिमेंट किया, कभी किसी होल को बंद करके खोल के ऐसे करके उन्होंने एक साउंड प्रोड्यूस की और देखा कि वो साउंड बहुत ही सॉफ्ट और अच्छी सी साउंड इसमें से आ रही है। उन्होंने जो अ, शाही दरबार था वहाँ पर उन्होंने इसको प्ले किया और सब बहुत इंप्रेस हुए कि बहुत अच्छी इसमें से आवाज़ आ रही है। और उन्होंने कहा क्योंकि ये पुंगी बेशक इसको इंप्रूव किया गया है पुंगी से, लेकिन पुंगी से इसकी साउंड और इसका जो भी बनावट है वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट है, तो हम इसको नाम, नया नाम देंगे। और ये शाही घराने में जैसे शाही दरबार में इसको प्ले किया गया था और एक नाई के द्वारा इसको इंप्रूव किया गया था, तो इसका नाम शहनाई पड़ गया। ये एक स्टोरी है, अब सच है नहीं है ये नहीं पता, ये एक स्टोरी है शहनाई के नाम के पीछे। उसके बाद इसको बहुत ज़्यादा ही ऑस्पिशियस कंसिडर किया गया और इसको टेम्पल्स और नॉर्थ इंडियन वेडिंग में, अ, इसको, अ, प्ले कर, किया जाने लगा। और पास्ट में भी इसको जो वहाँ पे रॉयल कोर्ट्स थी उसके जो नाइन इंस्ट्रूमेंट थे, रॉयल इंस्ट्रूमेंट जो थे शाही दरबार के, उनमें से एक इसको भी माना गया शहनाई को। और तब से ये टेम्पल्स और वेडिंग में ही मतलब कि इसको बजाया जाता है। और क्लासिकल स्टेज तक इसको अगर कोई लेके गया है तो उसका श्रेय जाता है उस्ताद बिस्मिल्लाह खां को। बिस्मिल्लाह खां जो थे वो जो रेगुलरली जाते थे बिहारी जी टेम्पल में, क्या गाने के लिए, भोजपुरी छैता गाने के लिए जाते थे। और लास्ट में उनको जब वो पाँच साल के थे तब की ये बात बताई गई है, और लास्ट में उनको वहाँ के महाराजा की तरफ से वन पॉइंट टू फाइव के जी का एक लड्डू मिलता था इनाम के तौर पर। ये और लिखा है कि ये सब कुछ अस्सी साल पहले हुआ था। And the little boy has travelled for to earn the highest civilian award in India. उसके बाद मतलब उन्होंने, अ, इसमें अपनी कोशिश जा-, जारी रखी और काफ़ी अवार्ड्स उन्होंने, अ, लिए और भारत रत्न उनमें से एक है। आगे इनके बारे में लिखा है कि इनका जन्म जो हुआ था इक्कीस मार्च उन्नीस सौ सोलह को हुआ था और ये बिलोंग करते थे well known musician from Bihar, अ, जो फैमिली थी वेल नोन म्यूजिशियंस की बिहार के, वहाँ से ये बिलोंग करते थे। इनके दादाजी थे रसूल, अ, बख्श खान और वो जो थे भोजपुरी किंग, अ, जो था उनकी कोर्ट में वो शहनाई प्ले करते थे। उनके पिता का नाम था Paigambar Bakhsh. And other paternal ancestor were also great shehnai player. और उनके जो, अ, दादा परदादा जो थे वो मतलब कि बहुत ही अच्छे शहनाई के प्लेयर थे, वो सब शहनाई ही बजाते थे। उसके बाद इन्होंने लिखा है the young boy took to music early in life, जो ये बिस्मिल्लाह खान जी के बारे में ही बताया है कि at the age of three जब उनकी मदर उनको तीन साल की एज में उनके मैटरनल अंकल के हाउस में यानी मामा के हाउस में बनारस ले गई, अब जिसको वाराणसी बोलते हैं। बिस्मिल्लाह खां ने अपने अंकल को देखा शहनाई बजाते हुए और बहुत ज़्यादा इंप्रेस हुए। उन्होंने उनकी स्टार्ट कर दिया उनके साथ आना जाना और उनके, उनका नाम था उनके मामा का अली बख्श, वो विष्णु टेंपल जो था बनारस का, वहाँ पे प्ले करते थे शहनाई और Ali Bakhsh would play the shehnai and Bismillah Khan would sit captivated for hours on the end. वो जो उनके मामा थे वो शहनाई प्ले करते थे वो और उनके साथ घंटों तक बैठे रहते थे जो बिस्मिल्लाह खां थे और धीरे धीरे उन्होंने भी जो था वो लेसन शुरू कर दिया प्ले करने का उस इंस्ट्रूमेंट को, शहनाई को, और प्रैक्टिस करने लगे। धीरे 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 प्रैक्टिस करने लगे और for years to come the temple of Balaji and Mangla Maiya and the banks of the Ganga became the young apprentice apprentice favourite haunts where he could practice in solitude. और एक जो बालाजी का टेंपल था और मंगला मैया नेम लिया है इसमें और गंगा के किनारे उनके फेवरेट जो थे वो बन गए, वहाँ पे वो प्ले किया करते थे। और उसके बाद इसमें लिखा है कि फोर्टीन जो उनकी एट the age of fourteen उसके जो बिस्मिल्लाह खान थे उन्होंने अपने अंकल के साथ इलाहाबाद म्यूजिक कॉन्फ्रेंस हुई थी वहाँ पे प्ले किया था उन्होंने। और जब उन्होंने प्ले करके अपना प्रोग्राम जो है वो ख़त्म किया तो उस्ताद फैयज़ खां वहाँ पर थे, उन्होंने इनके बारे में कहा क्योंकि ये बहुत यंग थे तो उन्होंने कहा कि आप तुम बहुत वर्क हार्ड करो इसमें, बहुत अच्छा काम करो, बहुत ज़्यादा परिश्रम करो इस म्यूज़िक के शहनाई के फील्ड में और ये तुम्हें बहुत आगे तक लेकर जाएगी। उसके बाद 1938 में उनको एक बड़ा ब्रेक मिला ऑल इंडिया रेडियो में अपनी परफॉर्मेंस देने का और उसके बाद लोगों मतलब कि ऑफनली वो वहाँ पे रेडियो पे प्ले करने लगे, लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आने लगा। और जब इंडिया को इंडिपेंडेंस मिली 15 अगस्त 1947 को तो बिस्मिल्लाह खां फर्स्ट इंडियन थे जो जिन्होंने शहनाई प्ले की वहाँ पर, उन्होंने ही स्वागत किया उस चीज़ का। और वहाँ पर ऑडियंस के तौर पर पंडित जवाहरलाल नेहरू भी थे, who later gave his famous tryst with destiny speech, जिन्होंने बाद में स्पीच दी वहाँ पर। Bismillah Khan has given many memorable, इन्होंने बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस दी है, बहुत यादगार परफॉर्मेंस दी है इंडिया में भी अब्रॉड में भी। और उनकी जो फर्स्ट विजिट थी वो अफगानिस्तान में हुई थी, जहाँ पे जो किंग थे जाहिर शाह, जो अफगानिस्तान के किंग थे जाहिर शाह, उन्होंने उनको एक कारपेट भी, पर्शियन कारपेट इनाम के तौर पर उनको गिफ्ट किया था उन्होंने। और सिर्फ जो किंग थे अफगानिस्तान के वही उनके म्यूजिक से प्रभावित नहीं थे, एक फिल्म डायरेक्टर थे विजय भट्ट, वो भी इतने इंप्रेस हुए कि उसके बाद उन्होंने एक फिल्म बनाई जिसमें इन्होंने परफॉर्म भी किया था उस्ताद बिस्मिल्लाह खान ने। उसका नाम था फिल्म का गूंज उठी शहनाई और फिल्म बहुत ज़्यादा हिट हुई, देश विदेश में बहुत ज़्यादा इसको पसंद किया गया। उसके बाद उन्होंने एक और इनकी फिल्म थी जो कन्नड़ा कन्नड़ा फिल्म थी सनाधि अपन्ना। उसके बाद इन्होंने किसी भी सिर्फ दो फिल्म थी जिनमें इन्होंने परफॉर्मेंस दी, क्योंकि इनका मानना था कि ग्लैमर की दुनिया जो है ये आ, मैं उनके लिए फिट नहीं बैठता, और उन्होंने उसके बाद किसी भी फिल्म में परफॉर्मेंस नहीं दी। उसके बाद इनको मतलब कि जो है अवार्ड, बहुत ज़्यादा अवार्ड मिले और ये फर्स्ट इंडियन थे जो किस परफॉर्म करने के लिए बुलाए गए लिंकन सेंट्रल हॉल में यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के द्वारा उनको इन्होंने बुलाया, उन्होंने इनको बुलाया, फर्स्ट इंडियन ये थे। He also took part in part in the world exposition in Montreal in the Cannes art festival and in the Osaka. तो इसमें ओसाका ट्रेड फेयर, तो इसमें बताया गया कि उन्होंने अलग अलग जगह पे जैसे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में उनको इन्वाइट किया गया, उन्होंने पार्ट लिया world exposition in Montreal in the Cannes art festival में और ओसाका ट्रेड फेयर में, और उसके बाद वो इंटर इंटरनेशनली इतने फेमस हो गए बहुत ज़्यादा। और ऑडिटोरियम जो है तेहरान में उनके नाम के ऊपर उनका जो ऑडिटोरियम था उनका नाम पड़ा ताहार मॉस्क्यू उस्ताद बिस्मिल्लाह खां। तो ये उनके ऑडिटोरियम का नाम रखा गया, इनके नाम पे ये इतने ज़्यादा फेमस हो चुके थे। पद्मश्री इनको मिला है, पद्म भूषण इनको मिला है, पद्म विभूषण भी इनको मिला है। और 2001 में उस्ताद बिस्मिल्लाह खां जो थे वो हाईएस्ट इंडिया के भारत रत्न जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, भारत रत्न से इनको नवाजा गया, भारत रत्न भी इनको मिला है। और उसके बाद इन्होंने कहा है कि मैं चाहता हूँ कि आप अपने बच्चों को, जब इनको भारत रत्न मिल रहा था तो इनकी जो स्पीच थी उसके ये वर्ड है कि अपने बच्चों को म्यूजिक सिखाओ, ये हिंदुस्तान की एक रिच हेरिटेज है, एक रिच ट्रेडिशन है जो वेस्ट के लोग हमसे लेकर जा रहे हैं, तो मैं चाहता हूँ कि आप भी अपने बच्चों को ये सब कुछ सिखाओ। In spite of having travelled all over the world, Khan Sahab as he is fondly called is exceedingly fond of Banaras and Dumraon. तो इसमें बताया गया है कि वो कहीं भी जाते थे किसी भी कोने में दुनिया के, तो जो बनारस और डुमराव, डुमराव जो बिहार में था और बनारस जहाँ पे उसके मामा जी अंकल से उन्होंने सब कुछ सीखा था, तो वो कहते हैं कि मैं जहाँ भी जाता हूँ उनको जो बनारस और डुमराव हैं उनके दिल में हमेशा बसे रहते हैं और उनकी ही उनको याद आती है। जब वो बॉम्बे में परफॉर्म करते हैं तो उनको बनारस याद आता है, बनारस में उनको डुमराव याद आता है। एक बार उनमें लिखा है कि a student of his once wanted him to head a shehnai school in the USA, कि उनके एक स्टूडेंट चाहते थे कि यूएसए में आए वो, और स्टूडेंट ने प्रॉमिस किया कि वो जो वहाँ का एटमॉस्फेयर है वो बनारस के टेंपल जैसा बना देंगे। लेकिन खान साहब ने उसको पूछा क्या तुम जो गंगा रिवर है उसको भी वहाँ ले पाओ, लेके आ पाओगे? तो कहने का मतलब है कि वो जहाँ कहीं भी रहते थे उनको हिंदुस्तान की याद आती ही थी बाहर, और जब मुंबई में होते थे तो सिर्फ बनारस और होली गंगा के बारे में सोचते थे, और जब बनारस होते थे तो वो अपने जो डुमराव का मट्ठा है उसको बहुत याद करते थे। तो ये थी कहानी शहनाई की थोड़ी सी हिस्ट्री और उस्ताद बिस्मिल्लाह खां और उनकी अचीवमेंट्स के बारे में। तो इसमें जो एमसीक्यू में अगर किसी एग्जाम में आ सकता है तो इनका बर्थ वगैरह तो मुश्किल है, नहीं पूछेंगे, तो शहनाई के ऊपर पूछ सकते हैं कि किसने इसको मतलब कि इम्प्रूव किया उसके बारे में पूछ सकते हैं। एम्परर औरंगजेब के याद रखना है आपने, इसको पहले पुंगी बोलते थे ये याद रखना है आपने, और इनको जो जो अवार्ड मिले हैं भारत रत्न, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, ये याद रखना है इनको। और उसके बाद इनको ये कहाँ से बिलोंग करते थे, बनारस से और इनको डुमराव, इन दो जगह से ही बिलोंग करते थे। और इनके मामा के साथ इन्होंने गाना शुरू किया था, और जब ये टेंपल में परफॉर्म करते थे तो कोई मान ही नहीं सकता था कि जैसे मतलब इतना डिवोट होके, इतना डिवोटेड थे अपने म्यूजिक के प्रति कि बहुत अच्छे से मंत्रमुग्ध सब हो जाते थे। तो इतना ही सब कुछ इस स्टोरी में है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। नेक्स्ट चैप्टर के साथ फिर मिलेंगे, टिल then bye.